आपके अपने YouTube channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज के video में हम बात करने वाले हैं heramba chandra college यानी साउथ सिटी कॉलेज के Admission Process 2022 के बारे में। या दोस्तों, आज के video में हम बात करेंगे heramba chandra college 2022 का एडमिशन शेड्यूल क्या होने वाला है, कब से एडमिशन स्टार्ट है, क्या लास्ट डेट है, क्या subject combination है, क्या Fees Structure है, कितना नंबर ऑफ सीट वहाँ पे अवेलेबल है, क्या कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डेट आपको फॉलो करना है, क्या Selection Criteria है, तमाम इन्फॉर्मेशन आपको डिटेल में आज के video में मिलने वाला है। तो दोस्तों, आप भी अगर heramba chandra college में एडमिशन लेना चाहते हो तो इस video को ध्यान से देखें और video को पूरा देखें। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो ऐसे भी और भी इम्पॉर्टेंट वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों तक मिलता रहे। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि heramba chandra college, जिसका साउथ सिटी कॉलेज भी नाम है, तो ये कोलकाता का one of the most popular college में से एक है और बहुत सारा स्टूडेंट जो है इसमें एडमिशन लेने के लिए जाते हैं। तो कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा टफ भी रहता है। और दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि 2022 का एडमिशन भी शुरू हो गया है। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर आपको एडमिशन लेना है और कोई भी जानकारी चाहिए तो आप heramba chandra college के ऑफिशियल वेबसाइट में जा सकते हो। और दोस्तों, सबसे पहले आपको गाइडलाइन मिलेगा कि आप गाइडलाइन देख लो कि क्या-क्या, अ, गाइडलाइन दिया हुआ है, आप उसको पढ़ लो। उसके बाद अगर हम लोग, अ, फ़ीस कोर्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको फ़ीस कोर्स भी दिया हुआ है कि अगर आप बंगाली लेते हो, अगर आप, अ, बंगाली के साथ कौन-कौन से जनरल सब्जेक्ट लोगे, जैसा एजुकेशन इकोनॉमिक्स लोगे तो आपका कितना फ़ीस होगा सेमेस्टर का, अगर आप एजुकेशन ज्योग्राफी लोगे तो कितना फ़ीस होगा, वैसे करके हर सब्जेक्ट का आपको Fees Structure मिल जाएगा यहाँ पे, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो और जो भी सब्जेक्ट आप लेना चाहते हो उसका Fees Structure आप आराम से देख लो। उसके बाद दोस्तों, आपको अगर Admission Criteria के बारे में जानना है तो दोस्तों वो भी एकदम साफ-साफ दिया हुआ है। यहाँ पे आपको बीए ऑनर्स भी मिल जाएगा, बीए जनरल भी मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों बीएससी, बीकॉम आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको एकदम साफ-साफ बता दिया जाएगा कि बीए ऑनर्स में यहाँ पे क्या-क्या है और आपको सबका Admission Criteria भी दिखा रहा कि आपको ओवरऑल 50% और जो सब्जेक्ट में आप ऑनर्स लेना चाहते हो उसमें 45% होना ज़रूरी है। या तो आप ओवरऑल 55% लाओ और 40% जो है वो होना चाहिए सब्जेक्ट में। ये S C S T category वाला लोग का लिए है और ओ बी सी वाला लोग का लिए है 45% ओवरऑल और 40% वो सब्जेक्ट में जिसमें आप लेना चाहते हो। तो जनरल वाला लोग के लिए ओवरऑल 50% और सब्जेक्ट में 45% होना चाहिए। ये बीए का है दोस्तों। उसके बाद आपको वैसे ही बीए, सॉरी, बीएससी और बीकॉम के लिए भी मिल जाएगा। बीकॉम के लिए तो काफ़ी हाई है दोस्तों, यहाँ पे, अ, जो परसेंटेज वगैरह है वो काफ़ी हाई है, तो आपको सही से देख लेना है। आप क्या लेने वाले हो उसका एडमिशन आप देख लो और उसके बाद जो है आपको फिर एडमिशन करवाना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सीट पता चल जाएगा कि कौन-कौन सा सब्जेक्ट के लिए कितना सारा सीट है। वैसे ही जो है आप देख लो कि आपका जनरल का सीट, एस सी एस टी के लिए क्या-क्या सीट है। तो आपको यहाँ पे बीए का थोड़ा सीट कम मिलेगा। सीट कम मिलेगा मतलब क्या है दोस्तों, कंपटीशन ज़्यादा होगा। तो मेरिट लिस्ट में जितना जिसका ज़्यादा नाम ऊपर आएगा उसका एडमिशन का चांसेस उतना ज़्यादा हो जाएगा। तो दोस्तों ये था आपका सारा इन्फॉर्मेशन। आपको Fees Structure भी पता चल गया, आपको Selection Criteria भी पता चल गया, आपको सीट भी आप देख लिए कितना है, फीस कोर्स वगैरह आपको सब पता चल गया। तो दोस्तों अगर आपको और भी कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, या फिर आप Facebook या Instagram में मुझे कमेंट कर सकते हो। मेरा आईडी डिस्क्रिप्शन में दिया, दिया हुआ है। और अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो, और अगर हमारे चैनल में नए हो तो ऐसे ही आगे भी वीडियोस के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लो, ताकि जो भी वीडियो आता रहेगा कॉलेज का वो आपको सबसे पहले मिलता रहे। और दोस्तों अगर हम लोग Important dates के बारे में बात करें तो एडमिशन स्टार्ट हो गया 18 तारीख से 5 अगस्त तक एडमिशन चलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आप वेबसाइट में जाके अप्लाई नाउ में क्लिक करके आप Heramba Chandra College में अगर एडमिशन लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो।